हेलो नमस्कार दोस्तों, DAMS परिवार में आप सब लोगों का दिल खोल के स्वागत है। आज के स्पेशल सेशन के अंदर अपन बात करते हैं प्रेजेंटेशन के बारे में। जी हाँ प्यारे दोस्तों, प्रेगनेंसी में प्रेजेंटेशन के बारे में सवाल आते हैं, अति महत्वपूर्ण। तो समझते हैं क्या होता है प्रेजेंटेशन, या किस प्रकार से देखा जाता है। अगर अपन बात करते हैं प्रेजेंटेशन के बारे में, तो प्रेगनेंसी में प्रेजेंटेशन होता क्या है? तो वो प्रेगनेंसी में बच्चे का वो हिस्सा जो माँ के यूटरस के लोअर लोब में जो सबसे पहले आता है वो प्रेजेंटेशन कहलाता है, या बोल सकते हैं the part of baby should be present in the lower uterine segment is called presentation. इसको अपन क्या लिख सकते हैं, the part of the part of fetus that present at lower uterine segment. यानी प्रेगनेंसी में बच्चे का वो हिस्सा जो यूट्रस के लोअर सेगमेंट में मौजूद है वो क्या कहलाएगा, प्रेजेंटेशन कहलाएगा। तो अब नीचे क्या आ सकता है, कुछ ही चीजें आ सकती है, हर एक चीज वहां मौजूद नहीं मिलेगी। यहां पर क्या देखने को मिल सकता है, या तो सर बच्चे की मुंडी आ सकती है, बोले तो हेड, ठीक है, या बच्चे के बटक आ सकते हैं, बटक। नेक्स्ट क्या देखने को मिल सकता है, बच्चे का कंधा आ सकता है, या क्या आ सकती है, अम्बिलिकल कॉर्ड आ सकती है, और या फिर क्या आ सकता है, प्लेसेंटा खुद आ सकता है। तो ध्यान रखिएगा ये पांच ही चीजें होती है जो प्रेजेंटेशन। अब अगर बच्चे का सर नीचे की तरफ आ रहा है तो उसे बोला जाता है सिफेलिक। उसे क्या बोलेंगे प्यारे दोस्तों, सिफेलिक के नाम से जानते हैं। बटक अगर आ रहे हैं तो उसे बोला जाता है ब्रिच, उसे क्या बोलते हैं, ब्रिच। शोल्डर आएगा उसको शोल्डर, कंधा आया तो शोल्डर, अम्बिलिकल कॉर्ड आई तो अम्बिलिकल कॉर्ड, और प्लेसेंटा आया तो प्लेसेंटा। अति महत्वपूर्ण चीज है कि most common type of presentation कौन सा होता है, तो ध्यान रखिएगा मोस्ट कॉमन होता है सिफेलिक। मोस्ट कॉमन प्रेजेंटेशन का नाम क्या देखने को मिलता है, सिफेलिक। और एक इंपॉर्टेंट चीज है कि अगर सिफेलिक के अलावा कुछ भी मौजूद है वो माल प्रेजेंटेशन कहलाएगा। Other than cephalic all is known as malpresentation. तो आपको अगर पूछे कि मोस्ट कॉमन प्रेजेंटेशन कौन सा होता है तो आपका जवाब आना चाहिए सिफेलिक प्रेजेंटेशन मोस्ट कॉमन है, जब बच्चे की मुंडी यूट्रस के लोअर सेगमेंट में मौजूद रहेगी। तो ये प्रेजेंटेशन इस वीडियो के माध्यम से आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अपनी ईमानदारी के साथ अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर कीजिएगा, मैक्सिमम लोगों को इन्फॉर्मेशन दीजिएगा, और मिलते हैं वापस 360 के सुबह साढ़े नौ बजे के सेशन में। Thank you so much.